Hello students, welcome to tacit classes English with MONIKA. आज हम पढ़ेंगे सीबीएसई बोर्ड CLASS 10th की FIRST FLIGHT book का third chapter, two stories about flying. जिसे कि आपको इसके चैप्टर के नाम से ही पता लग रहा है, इसमें दो स्टोरीज हैं, है ना। पहली है HIS FIRST FLIGHT और सेकंड है ब्लैक एरोप्लेन। तो आज के चैप्टर में हम पढ़ेंगे his first flight written by Liam O FLAHERTY. ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। अब जैसा कि बच्चों इस चैप्टर में बताया गया है, इसमें क्या बताया गया है कि पुराने समय से ही क्या था कि ये जो इंसान है वो क्या करना चाहता है, उसका ये सपना है कि वो आकाश पर अधिकार कर ले, विजय प्राप्त कर ले, है ना। तो उसी के बारे में इस चैप्टर में दो स्टोरी बताई गई हैं। ठीक है, तो पहली स्टोरी जो है वो किसके बारे में है, वो एक SEAGULL के बारे में है। SEAGULL क्या होता है? SEAGULL एक समुद्री पक्षी होता है, है ना। अब उसकी क्या होती है, येलो कलर की बीक होती है, ब्लैक हेड होता है, किसी किसी में ब्लैक विंग्स भी होते हैं। ठीक है, और वो क्या करता है, वो जो है समुद्र के ऊपर स्कीम करके या डाइविंग करके वो वहाँ से मछलियाँ लेता है और अपना पेट पालता है, भरण पोषण करता है, इस तरीके से रहता है। तो ये जो स्टोरी है ये एक छोटे से SEAGULL के बारे में है। वो SEAGULL क्या करता है, उसको बहुत डर लगता है फ्लाई करने से। अब वो कैसे उस डर के ऊपर जीत प्राप्त करता है, है ना, कैसे वो फ्लाई करना सीखता है, ये सब हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। His first flight. The young seagull was alone on his ledge. वो जो यंग SEAGULL है, यंग SEAGULL मतलब छोटा SEAGULL जो है, वो अपनी लेज पर अकेला है। अब लेज क्या होती है? लेज होती है, आप ये समझ लो बच्चों, समुद्र में एक छोटी सी चट्टान जिसे कहेंगे क्लिफ। अब क्लिफ इसलिए ये चट्टान का बिल्कुल एज, किनारा जो होता है आगे निकला हुआ, इसलिए उसको लेज बोला गया है। ठीक है, देखो यहाँ पे लिखा भी है, a narrow horizontal shelf projecting from a wall और here a cliff. Okay, His two brother and his sister had already flown away the day before. अब इसमें बताया कि उसके दो भाई और उसकी एक बहन वो पहले से ही उड़ चुके हैं, यानी वो उड़ना सीख चुके हैं। एक दिन पहले ही वो उड़ना सीख गए हैं, लेकिन वो बेचारा अभी डर लग रहा है, वो नहीं उड़ पा रहा है। ठीक है। He had been afraid to fly with them. वो उनके संग उड़ने से क्या हो रहा है, उसे डर लग रहा है, वो डर रहा है अभी। Somehow when he had taken a little run forward to the brink of the ledge and attempt to flap his wings, he become afraid. अब किसी तरीके से वो उनके संग उड़ने की कोशिश करता है, अपने पंख फड़फड़ाता है, लेकिन क्या होता है, वो जैसे ही किनारे तक पहुँचता है तो उसको डर लगने लगता है, वो डर जाता है और वो उनके संग नहीं उड़ पाता है। ठीक है। A great expanse of sea stretched down beneath and it was such a long way down, miles down. अब वो क्या देख के डर जाता है कि इतना लंबा गहरा समुद्र है ना, और नीचे गहराइयों तक उसे इतना नीचे तक समुद्र ही दिखाई देता है और दूर दूर तक सिर्फ यही दिख रहा है, माइल्स तक। तो इस चीज़ को देख के वो घबरा जाता है। ठीक है। He felt certain that his wings would never support him. और उसे क्या महसूस होता है कि ये जो उसके विंग्स हैं वो इतना लंबा समुद्र, इतना गहरा समुद्र पार करने में या उसके ऊपर, अ, उड़ने में उसकी मदद नहीं करेंगे। So he bent his head and run away back to the little hole under the ledge where he slept at night. तो क्या करता है वो, उस वो डर जाता है और अपने क्या करता है, अपनी हेड को बेंट कर लेता है, यानी झुका लेता है, और कहाँ चला जाता है, उस होल में चला जाता है जहाँ पर वो जाके रात को सोता है, यानी डर के वो चला जाता है अपने सर को झुका के। Even when each of his brother and his little sister whose wings were far shorter than his own ran to the brink, flapped their wings and flew away, he failed to muster up courage to take that plunge which appeared to him so desperate. अब वो कह रहे हैं जबकि उसके भाई और बहन जो थे उनके जो विंग्स थे वो उसकी अपेक्षा बहुत छोटे थे, है ना। उनके विंग्स जो थे वो उसकी अपेक्षा काफ़ी छोटे थे, लेकिन फिर भी क्या हुआ, वो जो है वो तो उड़ गए, किनारे तक ले जाके वहाँ से चले गए, लेकिन वो क्या था, वो अपने पंखों के द्वारा आगे नहीं उड़ पाया। वो अपने ही fail to mustered up courage, वो अपने करेज को इकट्ठा करने में फेल हो गया। कौन? ये यंग सीजल के, सी, सीगल के बारे में बात हो रही है। वो अपने करेज को नहीं जुटा पाया, हिम्मत नहीं जुटा पाया कि वो वहाँ से छलांग लगा दे, है ना। प्लंज का मतलब होता है छलांग लगाना, है ना। और which appear to him so desperate, और ये इस तरीके की छलांग लगाने को वो एकदम बेकार की चीज़ समझ रहा था, उसे अच्छा नहीं लग रहा था। उसे लग रहा था कि मैंने छलांग लगाई और मैं गिर जाऊंगा या चोट लग जाएगी, इसलिए वो सब उसको पसंद नहीं आ रहा था, ठीक है। His father and mother had come around calling to him shrilly. अब उसके मदर और फादर उसके आसपास आके घूम रहे थे और कॉलिंग हिम श्रीली, और बड़ी तीखी आवाज़ में, मतलब कुछ वो अपनी भाषा में उसको बोल रहे थे, मतलब उसको कह रहे थे कि नहीं उड़ो, कोशिश करो उड़ने की, है ना। अपब्रेडिंग हिम, और उसको क्या कर रहे थे, अपब्रेडिंग मीन्स करना क्या होता है, अपब्रेडिंग मीन्स करना होता है कि उसे कह रहे थे, डांट रहे थे, मतलब उसे कि हिम्मत करो, आगे बढ़ो, है ना। Threatening to let him starve on his ledge unless he flew away, और उसे धमकी दे रहे थे यदि वो उड़ा नहीं तो भूख से यहाँ पर मर जाएगा। मतलब वो कह रहे थे कि कोई तुम्हारी मदद नहीं करेगा, भूख से मरी जाओगे तुम अगर नहीं उड़े तो, है ना। यदि ये तुम नहीं उड़े तो भूख से मर जाओगे, ऐसा वो कह रहे हैं उसके माता पिता। But for the life of him he could not move, लेकिन अपने जीवन के लिए भी वो मूव नहीं कर पाया, नहीं उड़ पाया। मतलब वो इतना डरा हुआ था, नहीं फिर भी नहीं उड़ पाया वो, ठीक है। आगे देखो, that was twenty four hour ago, और ये चौबीस घंटे की बात, चौबीस घंटे पहले की बात है, मतलब अब चौबीस घंटे बीत चुके हैं इस बात को। Since then nobody had come near him, और चौबीस घंटे से उसके पास कोई नहीं आया है। The day before all day long he had watched his parents flying about with his brothers and sister. अब पूरे दिन वो ये देखता रहा कि उसके पेरेंट्स उसके भाई बहनों के साथ जो है क्या कर रहे हैं, उड़ रहे हैं वहाँ पर आकाश में, है ना। Practicing them in the art of flight, है ना। Teaching them how to skim the waves and how to dive for fish. अब वो ये देख रहा है कि उसके माँ बाप उनके बहन भाइयों को क्या सिखा रहे हैं, वो सिखा रहे हैं कि किस तरीके से उड़ा जाता है, इसकी प्रैक्टिस करा रहे हैं, और सिखा रहे हैं कि कैसे स्कीम किया जाता है, लहरों के ऊपर कैसे स्कीम करते हैं, कैसे डाइव करके फिश पकड़ के लाते हैं। ये सब चीज़ें उसके भाई बहनों को उसके माता पिता सिखा रहे हैं और ये बैठा हुआ वो सब देख रहा है, ठीक है।
He had in fact seen his older brother catch his first herring and devour it. और वो क्या देख रहा है कि उसका जो ओल्डर ब्रदर है, ठीक है, उसका जो बड़ा भाई है, उसने क्या किया, उसने पहली अपनी जो फिश है वो पकड़ ली है। एक फिश होती है हेरिंग, है ना, a soft find sea fish होती है, उसको पकड़ लिया। और डेवोर का मतलब होता है उसको अच्छे से खाना, किस तरीके जल्दी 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 उसे खा रहा है। डेवोर मीन्स होता है उस मछली को वो जल्दी जल्दी से खा रहा है। तो ये चीज़ भी उसने देखी है ना। Standing on a rock while his parents crackled around raising a proud cackle. अब उसके जो parents circle around, circle around raising a proud cackle. अब उसके जो माता पिता हैं उसके चारों ओर घूम रहे हैं और उसको प्राउड केकल, केकल मतलब वो आवाज़ कर रहे हैं, अपनी आवाज़ में उसको क्या कर रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं, है ना, ऐसी प्राउड केकल कर रहे हैं उसके चारों तरफ, है ना। और वो जो बच्चा है वो क्या कर रहा है, सीगल छोटा वाला एक रॉक पे खड़ा हुआ, ये सब कुछ वो वहाँ से देख रहा है कि ये सब क्या हो रहा है, ठीक है। And all the morning the whole family had walked about on the big plateau midway down the opposite cliff, taunting him with his cowardice. अब उसकी पूरी फैमिली जो है, जो उसकी सारी फैमिली है, वो उसे क्या कर रही है, टॉन्ट कर रही है, मतलब उसको ताना मार रही है। और सब लोग कहाँ पे हैं, एक ब्लैक बिग जो है प्लेट्यू पे है। प्लेट्यू क्या होता है, प्लेट्यू होता है एक समतल ज़मीन होती है लेकिन थोड़ी ऊंचाई पर होती है, उसको प्लेट्यू बोलते हैं, ठीक है। फ्लैट ज़मीन होगी लेकिन थोड़ी सी ऊंचाई पर होगी। तो उसके जो पूरी फैमिली है, उसके दो भाई बहन माता पिता सब लोग जो है वो उसको टॉन्टिंग कर रहे हैं, मतलब ताना मार रहे हैं, और उसकी जो कायरता है उसके लिए कि भाई देखो उसने कर लिया, भाई ने, तुम नहीं कर पाए, इस तरीके से उसको गुस्सा हो रहा है उस पर, ठीक है। The sun was now ascending the sky. अब जो है जो सन है वो क्या हो गया है, आकाश में और ऊपर निकल आया है। Blazing on his ledge that faced the south, और बहुत तेज़ी से चमक रहा है, वो तेज़ रोशनी हो रही है। ब्लेजिंग ऑन his लेज, उसकी लेज पे बहुत तेज़ी से चमक रहा है, जहाँ पर वो बैठा हुआ है जिस चट्टान पे, बहुत तेज़ी से चमक रहा है। और उसका फेस कैसा है, साउथ की तरफ है, है ना। He felt the heat because he had not eaten since the previous night fall. अब वो जो है उसको जो है हीट लग रही है, बहुत तेज़ गर्मी लग रही है उसकी, क्योंकि उसने पिछली रात से कुछ भी खाया हुआ नहीं होता है, तो वो गर्मी बिल्कुल सहन नहीं होती है, भूखा भी होता है बेचारा वो, है ना। He stepped slowly out to the brink of the ledge and standing on one leg with the other leg hidden under his wing, he closed one eye then the other. अब वो क्या कर रहा है, वो ही स्टेप्ड स्लोली, वो दूर थोड़ा धीरे से, मतलब थोड़ी थोड़ी करके धीरे से ब्रिंक की तरफ आता है। ब्रिंक यानी किनारा, उस लेज के किनारे की तरफ आता है और क्या करता है, एक पैर पे खड़ा हो जाता है और क्या करता है, और एक पैर को छुपा लेता है अपने पंखों के अंदर। एक पैर पर खड़ा है और एक पैर को पंखों के अंदर छुपा लेता है और क्या करता है, ही क्लोज्ड वन आई, एक आँख बंद करता है, देन द अदर, उसके बाद दूसरी बंद कर लेता है, है ना। इस तरीके से करता है वो खड़ा होके। आप देखिए यहाँ पे दिखाया गया, देखो ये होती है बच्चों जो लेज की बात हो रही थी ना, ये देखो किनारा, ये यहाँ पर किनारे पे ये खड़ा हुआ है, उसके पूरा परिवार उड़ रहा है और वो वहीं पे खड़ा हुआ है अभी, ठीक है। चलिए अब उसने क्या किया, वो खड़ा हो गया है एक पैर पे और अपनी आँख बंद कर ली है, एक पैर को विंग्स में छुपा लिया है और दूसरी आँख भी अब बंद कर ली है। अब देखिए आगे क्या होता है, and pretend to be falling sleep, और ऐसे प्रिटेंड कर रहा है जैसे कि वो बिल्कुल सो गया हो, ठीक है, इस तरीके से वो प्रिटेंड कर रहा है। Still they took no notice of him, फिर भी अब किसी ने भी उसको जो है नोटिस नहीं किया। वो इस तरीके से एक्टिंग कर रहा है लेकिन कोई उसे देख ही नहीं रहा है। He saw his two brother and his sister laying on the plateau dozing with their heads sunk into their necks. अब वो देख रहा है कि उसके जो दो भाई हैं, बहन हैं, वो सब क्या कर रहे हैं उस प्लेट्यू पर, क्या कर रहे हैं, डोजिंग। डोजिंग मीन्स थोड़ी सी झपकी ले रहे हैं। भाई सुबह से वो सब कुछ सीख रहे थे, उन्होंने अपना मछली भी पकड़ ली तो खाना भी खा लिया, तो वो थोड़ी सी अब झपकी ले रहे थे, है ना, अपने हेड्स को संक। अब ये जो लोग जब आराम करते हैं पक्षी लोग, तो अपने हेड को थोड़ा गर्दन के अंदर ऐसे घुसा लेते हैं, गर्दन के अंदर घुसा लेंगे, तो संक देयर नेक मतलब अपनी गर्दन में अपने हेड को डुबो के इस तरीके से वो बैठे हुए थे, ठीक है। His father was preening the feather on his white back, और उसके जो पापा हैं, प्रीनिंग, प्रीनिंग मीन्स होता है कि making effort to maintain feathers, मतलब अपने फेदर्स को वो ठीक ठाक कर रहे हैं और अपनी वाइट बैक को ऐसे ऐसे सहरा रहे हैं, पीछे गर्दन कर करके अपने फेदर को साफ कर रहे हैं, ठीक है। Only his mother was looking at him, लेकिन उसकी माँ, अकेली उसकी माँ ऐसी थी जो उसकी तरफ देख रही थी। भाई माँ को तो अपना बच्चा बुरा लग रहा था कि बेचारा भूखा है वो, लेकिन वो क्या कर सकती थी, वो उसे सिर्फ देख रही थी। She was standing on a little high hump on the plateau. और वो कहाँ खड़ी हुई थी? प्लेट्यू के जो है ऊपर एक हाई हम्प पर। हम्प होता है एक ऊँचा स्थान, जैसे ऊँट पे नहीं होता है, ऊँट का ऊपर का जो हिस्सा होता है पीठ का, उसे हम्प बोलते हैं क्योंकि वो ऊँचा होता है। ऐसी वो एक प्लेट्यू के ऊँचे हम्प पर खड़ी हुई थी और उसे देख रही थी। Her white breast thrust forward. Now and again she tore at a piece of fish that lay at her feet and then scraped each side of her beak on the rock. अब उसने क्या किया, उसकी माँ जो वहाँ खड़ी हुई थी और अपनी छाती को उससे आगे, उसके थ्रस्ट को आगे लगाई हुई थी रॉक से। अब उसने क्या किया, उसने एक पीस लिया फिश का, उसको टोर किया, यानी फिश, फिश, फिश के एक पीस को तोड़ा उसमें से और अपने फीट से स्क्रैप्ड किया, उसे खींचा और क्या कर लिया, और अपनी चोंच में दबा के उस रॉक की ओर वो आगे बढ़ी, है ना। The sight of the food maddened him, और उसकी तरफ भोजन को लेके गई। और वो कैसा था, वो बिल्कुल भूख के मारे पागल हुआ था, बिल्कुल मैडेंड था, बिल्कुल उसको समझ, भूख इतनी जोर से लग रही थी, तो वो ये देख रहा था कि शायद माँ मेरे पास लेके आ रही है खाना। How he loved to tear food that by scraping his beak now and again to whet it. और वो ये देख रहा था कि खाने में भूख में इतना पागल था कि वो उस फूड को देख रहा था कि वो फूड उसकी तरफ आ रहा है, है ना, तो उसे बहुत पसंद कर रहा था, वो बहुत पसंद करता है उस फूड को। और आगे वो क्या करता है, स्क्रैपिंग हिज बीक, और अपनी बीक को जो है क्या कर रहा था, पत्थर पर घिस रहा था। इस तरीके से पत्थर से घिसते हैं ना बीक को, तो वो लोग उससे थोड़ा सा शार्प करते हैं। तो उसकी माँ ने भी किया देखो ये काम, उन्होंने वो पीस तोड़ा, उसके बाद क्या किया, then scraped each side of her beak on the rock, और अपनी बीक को रॉक पर दोनों साइड से स्क्रैप किया। तो यही काम उसने भी किया, उसको देख खाना दिख रहा था इसलिए वो भी कर रहा था, वो बहुत पसंद करता था ये काम करना, तो ये काम वो कर रहा था। क्या कर रहा था, अपनी चोंच को पत्थर पर दोनों तरफ से घिस रहा था। वो खुश हो गया था ना बिल्कुल कि अब तो माँ खाना लेके आएगी मेरे लिए, ठीक है। आगे देखो अब क्या हुआ आगे, गा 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 he cried beginning her to bring him some food. अब वो खाने को देख रहा है और क्या गा रहा है, गा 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 गा, ऐसे चिल्लाने लगा। उस खाने को अपने वो अपनी तरफ आता हुआ देख के वो बड़ा खुश हो रहा था। Go call ack she screamed back Derisively. अब उसकी माँ जो है ज़ोर से चिल्लाई उस पर, है ना। डेरिसिवली का मतलब होता है गुस्से से चिल्लाना। उसकी माँ ज़ोर से चिल्लाई उसके ऊपर, स्क्रीन चिल्लाई, जैसे वो खुश हुआ तो उस पर चिल्लाई, कैसे उनकी भाषा में कुछ बोला उसने, गा कॉल आ, इस तरीके से। But he kept kept calling plaintively, लेकिन उसने तो उसकी माँ का गुस्सा देखा ही नहीं। वो तो बस प्लेंटिवली का मतलब होता है कि वो जो है बस रिक्वेस्ट कर रहा था। वो सैडली मतलब बड़ी रिक्वेस्ट में, नहीं नहीं मतलब मुझे खाना मिल गया, खाना दे दो, मुझे खाना दे दो, इस तरीके से प्लेंटिवली मतलब वो तो केवल इस तरीके से चिल्लाता रहा। कॉलिंग प्लेंटिवली का मतलब होता है सैडली रिक्वेस्ट करना, है ना, सैडली रिक्वेस्ट ही करता रहा वो तो। And after a minute or so he uttered a joyful scream, और एक मिनट तक बहुत बुरी तरीके से बड़े आनंद से चिल्लाता ही रहा वो तो। His mother had picked up a piece of, piece of the fish and was flying across to him with it. अब उसकी माँ ने क्या किया, वो पीस उठाया जो उन्होंने उसमें से तोड़ा था फिश में से, और उसकी तरफ आगे बढ़ गई, है ना, उसकी तरफ बढ़ गई। ही लर्न आउट, ये देखो ये एक एक पे वो बैठा हुआ है, दूसरी क्लिफ पे माँ है, अब माँ उसकी तरफ आगे बढ़ गई है उसको लेके, ठीक है। Eagerly tapping the rock with his feet, trying to get nearer to her as she flew across. But when she was just opposite to him, she halted, uh, halted her wings motionless, the piece of fish in her beak almost within reach of his beak. अब देखो ये यहाँ पर दिखाया जा रहा है ना, देखो यहाँ पे जो दिखाया गया है आपको पिक्चर में, वो बिल्कुल यही हो रहा है कि वो उस पीस को लेके आगे बढ़ी, उसकी तरफ बढ़ गई उसकी माँ, लेकिन जाके क्या हुआ, अपने विंग्स को उन्होंने मोशनलेस कर दिया, विंग्स को रोक दिया, वो एक जगह पर रुक गई, बिल्कुल उसके पास पहुंच गई खाने को लेके, उसकी बीक को उसके पास तक पहुंचा दिया। लेकिन जैसे ही वो उसके सामने पहुंची, है ना, but when she was just opposite to him she halted, वो रुक गई, है ना, हर विंग्स मोशनलेस, और अपने विंग्स जो है फड़फड़ाना उन्होंने बंद कर दिया। The piece of fish in her beak almost within reach of his beak, और उनकी बीक में, उसकी माँ की बीक में जो पीस था फिश का, वो बिल्कुल उसके पास में था, सीगल की बीक के पास में था, लेकिन वो उससे थोड़ी सी दूरी बनाई हुई थी। He wanted, he waited a moment in surprise, wondering why she did not come nearer and then maddened by hunger. अब वो जो है सरप्राइज हो गया, एकदम इंतज़ार कर रहा था उस समय, वो एकदम सरप्राइज हो गया और आश्चर्य हुआ ऐसा कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, उसकी माँ ने ऐसा क्यों किया कि उसके पास आ गई और आके रुक गई, उसको भोजन दिया नहीं, पहले तो ऐसा कभी हुआ नहीं था। अब वो तो लेकिन भूख के मारे पागल था, उसे समझ ही नहीं आ रहा था ये हो क्या रहा है।
He dived at the fish. अब उसने फिश को लेने के लिए एकदम डाइव मारी, है ना, जल्दी से उसने वहाँ से ऊपर से छलांग मारी। With a loud scream he fell outwards and downwards into space. अब उसे जोर से चिल्लाया और उसने क्या कर दिया, वहाँ से छलांग लगा दी, कूद गया वो था। और वो कैसे चल रहा था, आउटवर्ड्स एंड डाउनवर्ड्स, मतलब नीचे की तरफ और सामने की तरफ, मतलब नीचे जाते हुए सामने की तरफ वो कूद रहा था। ठीक है, अब जैसे हम कहीं एक जगह से दूसरी जगह पर कूदते हैं तो हम क्या होता है, पहले नीचे की तरफ जाएँगे और आगे की तरफ छलांग लगा देंगे। इस तरीके से वो उसकी आउटवर्ड्स एंड डाउनवर्ड्स उसकी छलांग चल रही थी। ऐसा स्पेस में वो तैर सा रहा था, ऊपर से कूदा आगे और नीचे की तरफ बढ़ रहा था वो। Then a monster terror seized him, seized him and his heart stood still. अब वो जब कूदा तो वो बुरी तरीके से घबरा गया, है ना। मॉन्स्टर टेरर का मतलब भयानक सा डर ने उसको एकदम से पकड़ लिया, है ना, क्योंकि वो पहले कभी कूदा नहीं था। अब वो खाने के चक्कर में वहाँ से कूद तो गया, लेकिन वो बुरी तरीके से डर गया, है ना, टेरर ने उसको पकड़ लिया। फिर and his heart stood still, और उसका हृदय एकदम रुक गया। ही कुड हियर नथिंग, उसे कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था। But it only lasted a minute, लेकिन ये सिर्फ एक मिनट के लिए रहा ऐसा। He next moment he felt his wings spread outwards, उसने अगले ही प-, क्षण क्या महसूस किया कि उसके जो विंग्स थे वो बाहर की तरफ फैल गए हैं, है ना। Then under his stomach and against his wings, अब फिर से उसके बाहर की तरफ फैले, फिर अंदर की तरफ आए उसके स्टोमच की तरफ, और जो विंग थे उसके हवा को जो है काटते हुए चल रहे थे। He could feel the tips of his wings cutting through the air, मतलब ऐसा लग रहा था उसके जो पंखों का किनारा था उससे वो हवा को काटता हुआ चल रहा है। He was not falling headlong now, अब जो है वो अब नी-, सिर के बल नीचे नहीं गिर रहा था, अब वो क्या कर रहा था, वो तैर रहा था, है ना। He was soaring gradually downwards and outwards, अब वो धीरे धीरे, सोरिंग मीन्स होता है यहाँ पर उसका उड़ना, है ना। अब वो इस तरीके से उड़ रहा था, फ्लाई कर रहा था, कैसा, बिल्कुल ग्रेजुअली मतलब लगातार धीमे धीमे, कभी नीचे की तरफ कभी सामने की तरफ, कभी नीचे की तरफ कभी सामने की तरफ, मतलब लहराता हुआ सा उड़ रहा था, मतलब उसे मज़े आ रहे थे, इस तरीके से कर रहा था। He was no longer afraid, अब वो ज़्यादा देर तक डरा नहीं। He just felt a bit dizzy, बस वो थोड़ा सा, अ, ऐसा महसूस कर रहा था, डेजी मीन्स उसे चक्कर सा आ रहा था, क्योंकि वो घबरा रहा था ना, तो इस समय उसको थोड़ा सा चक्कर आ रहा था, लेकिन वो उड़ रहा था फिर भी।
Then he flapped his wings once and soared upwards. Ga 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 ko call a. His mother swooped past him. अब वो क्या कर रहा था, वो जो है अपने पंखों को फड़फड़ा रहा था और क्या कर रहा था, एक तरफ से एक बार उसने उड़ना शुरू किया ऊपर की तरफ। अब उसकी माँ ने कुछ बोला, अप्रिशिएट किया उसको अपने आवाज़ में, गा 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 को अल आ, और क्या किया, वो उससे आगे उड़ने की कोशिश करने लगी। स्वूप्ड पास्ट मतलब उसको पीछे छोड़ दिया और उससे आगे उड़ने की कोशिश करने लगी और उससे आगे निकल गई उड़ के, ठीक है। Her wings making a loud noise, और जो है अपने आप पंखों को फड़फड़ाती हुई आगे निकल गई और ज़ोर ज़ोर से आवाज़ करने लगी, मतलब उसको अप्रिशिएट कर रही थी वो, उसकी mummy. He answered her with another scream, और जो है वो जो है जो seagull था वो उनको आंसर कर रहा था कोई दूसरी स्क्रीम करके, कुछ और ज़ोर ज़ोर से चिल्ला के आवाज़ करके उनको आंसर कर रहा था। Then his father flew over him screaming, और फिर उसके पिताजी उसके ऊपर आके उड़ने लगे और वो भी स्क्रीमिंग करने लगे, वो भी जोर जोर से चिल्लाने लगे, यानी वो भी उसको अप्रिशिएट कर रहे थे। He saw his two brother and his sister flying around him, curveting and banking and soaring and diving. अब उसने देखा कि उसके जो दो भाई थे, बहनें थीं, वो सब उसके ऊपर आके उड़ने लगे, उसके साथ साथ उसके चारों ओर उड़ने लगे। और वो क्या कर रहे थे, कर्वेटिंग मीन्स होता है लीपिंग लाइक अ हॉर्स, मतलब ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस तरीके से हॉर्स की तरह से वो उड़ने लगे, किनारों पर जाने लगे, है ना। अब बैंकिंग क्या होती है, flying with one wings higher than the other, मतलब एक दूसरे के ऊपर से उड़ना नीचे निकलना उन्होंने शुरू कर दिया। तो ये सब चीज़ें मतलब खेल रहे थे वो सब लोग, उन्हें भी अच्छा लग रहा था कि उनका भाई आ गया उनके साथ में अब, है ना। और डाइविंग करना मतलब नीचे जाना और जाके मछली निकाल के लाना पानी में से, ठीक है। Then he completely forget that he had not always been able to fly, और तब वो बिल्कुल ये भूल गया कि वो कभी ऐसा भी था कि वो उड़ने में सक्षम नहीं था, ऐसा उसे कुछ वो भूल गया उस समय ऐसा करने में, क्योंकि अब तो वो उड़ रहा था बिल्कुल उनके साथ साथ। हम्म। And commanded himself to dive and soar and curve, shearing sheerly, shrieking sheerly. अब जो है चिल्ला चिल्ला के वो सब लोग क्या कर रहे थे, अब उससे कमांड कर रहे थे। कमांड करना मतलब उसे सिखा रहे थे अपने आप ही उसको इस तरीके से कि कैसे डाइव करते हैं, कैसे उड़ते हैं, कैसे कर्व करते हैं, है ना, इस तरीके से, और जोर जोर से आवाज़ कर रहे थे, तीखी आवाज़ में उसे कमांड कर रहे थे। He was near the sea now, अब वो सी के पास था इस समय। फ्लाइंग स्ट्रेट ओवर इट, उसके ऊपर उड़ना उसने शुरू किया। Facing straight Out over the ocean. अब सीधा बिल्कुल ओशन के साथ साथ वो उड़ रहा था, है ना, उसकी तरफ मुंह करके सीधा उड़ रहा था। He saw a vast green sea beneath him. उसने देखा कि एक जो है, अ, बिल्कुल ग्रीन हरा जो समुद्र है उसके नीचे है। जब वो उड़ रहा था तो उसे हरा हरा दिखाई दे रहा था समुद्र, उसके नीचे समुद्र है, बिल्कुल उसके सीध में उड़े चले जा रहा था वो। With little eddies moving over it and the turn his beak sideway and cawed amusedly. अब क्या हो रहा था कि जो है वो उसके ऊपर उड़ रहा था और जो लहरें थीं वो क्या हो रहा था, लिटिल रेज मतलब छोटी लहरों के साथ वो साथ साथ मूव कर रहा था उसके साथ। And turn his beak sideways and cubed, uh, cawed amusedly. अब जो है वो चौंक करके आवाज़ निकालता है एकदम, वो लहरों के साथ साथ जो चल रहा था अपनी चोंच उसमें नीचे डाली तो एकदम से वो चौंक रहा था वहाँ पर। ये सब उसे, उसे अजीब सा लग रहा था ना सब कुछ, ये हो क्या रहा है, है ना। चलिए आगे चलिए। His parents and his brother and sister had landed on his green flooring ahead of him. अब उसके जो, अ, भाई थे, बहनें थीं और माता पिता थे, उन सबने क्या किया, वो जो ग्रीन फ्लोरिंग थी यानी जो समुद्र ग्रीन ग्रीन दिख रहा था उस पर क्या किया, लैंड कर दिया उन्होंने, है ना, उसके साथ। They were beckoning to him. अब वो उसको क्या कर रहे थे, लैंड कर दिया उन लोगों ने तो, लेकिन उसको बिकॉनिंग करना मतलब उसको कॉल करके बुला रहे थे, उसको कॉलिंग श्रीली और तीखी आवाज़ कर करके उसको कह रहे थे आ जाओ तुम भी आ जाओ, मतलब डरो मत आ जाओ। He dropped his leg to stand on the green sea. उसने अपना पैर जो है नीचे किया उस सी पर खड़ा होने के लिए, है ना, पैर उसने नीचे ड्रॉप किया। His leg sank into it, और उसका जो पैर था उसके अंदर डूब गया, क्योंकि वो खड़े थोड़ी थे, वो तो स्क्रीम कर रहे थे ना उस पर, सतह पर इस तरीके से चलना तैरना स्क्रीम करना होता है ना। He scream with fright and attempt to rise again flapping his wings. वो जब डूबने लगा उस पर एकदम डर गया वो, उसको स्क्रीम करने पे, और उसे ऐसा लग रहा था कि वो अब डूब जाएगा। अब उसने क्या किया, and attempt to rise again flapping his wings, और उसने फिर से अपने पंखों को फड़फड़ाना शुरू किया कि मतलब अब मैं उड़ जाऊं। But he was tired and weak with hunger and he could not rise exhausted. अब वो इस समय तक लेकिन बहुत थक चुका था, अब वो नहीं उड़ पा रहा था क्योंकि भूख से बहुत परेशान था, एग्जॉस्टेड था, लेकिन वो थक गया था, वो अब ऐसा नहीं कर पा रहा था। By the strange exercise, exhausted, देखो exhausted by the strange exercise. अब स्ट्रेंज एक्सरसाइज कौन सी, जो जो उसने की थी, कर्विंग है ना, डाइविंग, ये सब जो सीखी थी एक्सरसाइज उसने नई नई, उनसे वो बहुत ज़्यादा थक गया था, इसलिए वो अब नहीं उड़ पा रहा था। His feet sank into the green sea, और उसके जो पैर थे ग्रीन सी में डूब रहे थे। And then his belly touched it and he sank no further. अब क्या हो रहा था, उसके फीट उसमें डूब रहे थे सी में और उसकी बेली भी उसको टच हो रही थी, यानी उसका पेट भी पानी से टच हो रहा था, लेकिन अब वो डूब नहीं रहा था। अब आगे वो डूब नहीं रहा था, वो स्क्रीम कर रहा था उस पर, है ना, तैर रहा था वो, वो फ्लोटिंग कर रहा था। He was floating on it. अब वो उस पर तैर रहा था, यानी उसने उस पर तैरना भी सीख लिया। And around him his family was screaming praising him. अब उसके चारों तरफ उसकी फैमिली भी स्क्रीम कर रही थी, चिल्ला रही थी, खुश हो रही थी और उसको प्रेज कर रही थी, है ना, प्रेज कर रही थी। And their beak were offering him scraps of dog fish, और उस अपनी बीक से उससे जो है ऑफर कर रहे थे, स्क्रैप फिश उसको खाने को दे रहे थे। He had made his first flight, और इस तरीके से उसने क्या किया, अपनी फर्स्ट फ्लाइट को पूरा कर लिया। ठीक है, तो ये जो स्टोरी है ये हमें क्या बताती है, ये हमको ये बताती है कि the nervousness before doing something new, कोई भी हो, कोई भी व्यक्ति हो, ये हमारे लिए भी है। यदि हम कुछ नया करने जाते हैं तो हमको क्या लगता है, डर लगता है। हम किसी नई क्लास में जाते हैं, है ना, या जाके किसी नए ऑफिस में ज्वाइन करते हैं तो हम क्या करते हैं, घबराते हैं। लेकिन हम क्या कहते हैं, हमें शुरुआत तो कहीं से करनी पड़ेगी ना। अब जैसे हमारा कोर्स है, कहते हैं टेंथ क्लास का बहुत कोर्स है, कैसे शुरू करें, तो क्या होता है, कहीं से तो शुरुआत करनी पड़ेगी ना। कुछ नया करने के लिए पहले नर्वसनेस तो होती है, लेकिन अगर हिम्मत दिखाते हैं तो वो काम हो जाता है। अब ये जो था सीगल, वो घबरा रहा था, डरा हुआ था, लेकिन क्या हुआ, उसने हिम्मत दिखाई, चाहे वो खाने के लिए ही शुरुआत की उसने, लेकिन उसने उड़ना सीखा। ठीक है, तो ये हुआ इसका word to word explanation. I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। Thank you.